तो आज हमारा टॉपिक है थ्री फेज सिंक्रोनस मोटर तो सबसे पहली चीज आती है कि what is the synchronous motor और दूसरा कोशन यह arise होता है कि यह motor self-starting नहीं होती है तो क्यों नहीं होती है ठीक है तो जब हम बात करते हैं मेटा synchronous motor की तो दो चीज़ें हमेशा अपने माइन में रखेंगे क् हम बात कर रहे हैं किसी भी मशीन की तो उसमें दो चीज़ें बहुत इंपोर्टेंट होती है वन इस स्टेटर और वन इस रोटर नॉर्मली हर मोटर में जो स्टेटर होता है वह फील्ड होता है रोटर होता है वह आर्मेचर होता है synchronous motor is the only machine जिसमें यह दोनों चीज़ें इं यानि स्टेटर आर्मेचर बन जाता है और रोटर फील्ड बन जाता है यानि फील्ड का मतलब हुआ कि रोटर के पोल्स फिक्स्ड होंगे अगर टू पोल मशीन है तो नौर्थ एंड साउथ फिक्स्ड होंगे बनाने की जरूवत नहीं पड़ेगी बट इन केस आर्मेचर यानि स्टेटर हमें पोल्स क्रियेट करने पड़ेंगे विद्ध हेल्प आफ सप्लाई तो अब यहाँ पर दो चीज़ें हमेशाब क्लियर है पहली चीज़ क्लियर हो गई कि स्टेटर आर्मेचर होता है और रोटर फील्ड होता है नाव दो कुश्चन अराइज इस थ्री 3-phase synchronous motor not self-starting यह कुश्चन हमारा राय होता है कि 3-phase synchronous motor not self-starting तो यह क्यों self-starting नहीं होती है यह हम लोग discuss करना शुरू करते हैं तो इसके लिए हम सबसे पहले एक छोटा सा numerical लेते हैं 120F upon P This is our synchronous speed यह वो speed है जिस speed पे stator का flux यह जो rotating magnetic field बनता है हमारे air gap में वो अपनी positioning को change कर रहा है क्योंकि these are three phase synchronous motor यह three phase machines हैं तो three phase machines का मतलब हुआ यहाँ पर जो flux हो रहा है वो three phases में generate हो रहा है phi r, phi y and phi b और यह three phases में हमारा जो flux generate हो रहा है यह three phases में r के बाद y, y के बाद b, b के बाद r यह बार बार अपनी positions को क्या कर रहा है change कर रहा है at a particular angle तो वो जो positioning change हो रही है वो जिस speed से change हो रही है that speed is known as synchronous speed जिसका formula होता है हमारा 120F upon P this speed must be constant यह speed हमारी constant होती है because F is a frequency और किसी भी machine यानि किसी भी system की जब हम ऐसी की बात करते हैं तो frequency fixed होती है 50Hz और P is a pulse pole भी हर machine के fix होंगे at the time of manufacturing poles fixed हो जाते हैं 2-pole machine है, 4-pole machine है, 6-pole machine है poles are fixed और 120 is a constant value तो NS यानि 1 यह हमारी synchronous speed है यह हमेशा एक constant speed प्रोवाइड करती है अब हम एक general machine लेते हैं और हमने example लिया है 2-pole machine का हमने एक simple 2-pole machine को consider किया तो अगर मैं यहां से इसकी speed को calculate करती हूं तो frequency is 50, pole is 2 तो हमारी speed निकल कर आई 3000 rpm और अगर मुझे इसे seconds में बदलना हो तो मैं जस 60 से divide करूंगी इसको तो speed निकल कर आई 50 rps यानि आप यह समझ पा रहे हैं कि एक second में हमारी machine के pole 50 times change हो रहे है इस speed से क्या परक पढ़ता है पता चलता है कि in one second जो stator poles है stator poles change their position 50 times यानि एक second में stator के pole 50 times change हो रहे है which is very fast बहुत तेजी से change हो रहे है अब इसी concept पे हम अपने synchronous motor की बात करते हैं तो हम एक general conditions बनाते हैं फोर इंक समपा छोटा सा एक circuit बनाते हैं अपना यह हमने एक stator तैयार किया this is a stator जिस पर हमने three phase supply provide कर आई r y b this is three phase ac supply तीक है और यहां है हमारा rotor this is rotor क्योंकि हम two pole machine का example लिया था तो हमने यहां पर rotor भी अपना two pole का ही लिया है this is a rotor and this is a stator और यह जो बीच में बन रहा है आपका यह air gap है अब rotor के pole is already fixed this is N2 this is S2 और stator के pole create किये जा रहे है according to the positioning for example अभी यहां पर मैंने N1 और S1 pole consider कर लिया है अब अगर आप ध्यान से देखेंगे इन दोनों के बीच में magnetization होगा यह north pole है यह भी north pole है यह north pole इस north pole को आपका repel करेगा repel करेगा मतलब यह north pole इधर घुमने की कोशिश करेगा यानि यह इस direction में जाएगा यानि accelerate होगा in clockwise direction यानि रोटर हमारा clockwise direction में घुमने लगेगा बट जैसे ही this is a instant A हमने इस instant को नाम दिया है instant A यानि लेकिन जब तक यह rotor clockwise direction में घूम रहा है इसकी दूसरी position तयार हो जाएगी जिसे हम दूसरे instant को create करते हैं हमने फिर से एक diagram create किया अपना यह है हमारा stator के pole and this is rotor pole this is three phase AC supply N2 and S2 are fixed यानि rotor pole are fixed बट अब अगर आप ध्यान से देखेंगे instant B positive से negative supply होते ही जो पोल नौर्थ था वो south में बदल गया और जो south था वो north में बदल गया तो आप अगर ध्यान से देखेंगे तो अगर आप ध्यान से देखेंगे अपने first instant में this is a north pole एक positive से negative cycle आते ही यह north pole south pole में बदल जाएगा और नीचे वाला south pole नौर्थ पोल में बदल जाएगा यानि हमारा instant B यह बन कर तयार हुआ अब इसका मतलब यह south है और यह north है तो जो rotor हमारा clockwise जा रहा था अब यह उसको क्या करेगा यह अपनी तरफ attract करने की कोशिश करेगा attract करने का मतलब है रोटर अब anti-clockwise direction में accelerate हो जाएगा accelerate in anti-clockwise direction इसका मतलब रोटर ने क्या किया रोटर ने अपने आपको anti-clockwise direction में accelerate कर वा लिया जैसे ही वो anti-clockwise direction में आएगा again instant A बन कर तयार हो जाएगा हमारा instant A मतलब जो south था वो north बन जाएगा जो north था वो south बन जाएगा इसका मतलब फिर repel करेंगे तो ये clockwise direction में जाएगा और उसके बाद जैसे ही clockwise में जाने की कोशिश करेगा instant भी create हो जाएगा यानि उपर south नीचे north ये that means कि हमारा रोटर सिर्फ और सिर्फ ऐसे सिर्फ पर एक ही instant पे vibrate कर रहा है कुछ इस तरीके से और जब तक ये respond नहीं करेगा ये force के साथ respond नहीं करेगा तब तक ये rotate नहीं हो पाएगा this is the reason कि हमारी synchronous motor self starting नहीं होती है because rotor rotate नहीं हो पा रहा है यानि वो उतना force create नहीं कर पा रहा है जिससे कि rotor को rotate करा सके this is the reason जिसकी वज़े से हमारी synchronous motor self starting नहीं होती है ठीक है न तो इसका मतलब इसको start कराने का जो तरीका हुआ वो start कराने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा starting method यानि start कराने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा simple magnetic locking यानि rotor और stator के pole को same time पर change किया जाए जिससे की दोनों के बीच में एक force of attraction create हो जाए और वो force of attraction इतना strong हो कि वोन दोनों के बीच में magnetic locking हो जाए this is r y b for example है न और यहाँ पर भी हमने एक coil connect किया एक wire connect किया simple dc supply create कर दी तो यहाँ पर हमने क्या किया for example this is s2 pole this is n2 pole this is n1 pole this is s1 pole और यह है उनकी speed rotation की तो हमने यहाँ पर एक simple dc supply को provide कर आया rotor को simple एक external dc source excite कर आया सिर्फ इसलिए कि यह उतनी देर तक इस pole को इस pole के साथ attract करके रख सके यानि यहाँ पर for example अगर यह है हमारा stator pole और यह है हमारा rotor pole इनके बीच में इतना force of attraction create हो जाए force of attraction की यह क्या करने लगे यह एक दूसरे को अभी रोटर इसके साथ ही अपनी position को change करने लगे और जैसे यह rotor एक बार rotation लेना start करेगा due to back EMF वहां back EMF create होगा और वो back EMF आपकी motor को एक self regulating machine बना देगा और आपकी motor start हो जाएगी तो इसको start कराने का बहुत simple तरीका हुआ हमारा कि हमें सिर्फ rotor को एक अलग supply source देनी पड़ेगी एक external engine के साथ उसको connect करना पड़ेगा जैसी हम उसको supply source के साथ connect करेंगे हमारा रोटर एक proper rotation लेगा एक clockwise direction में यानि जिस direction में हमारा stator के pole change हो रहे है उसी direction में हमारा rotor rotate करना start कर देगा acceleration create हो जाएगा due to force of attraction यानि दोनों के बीच में create करनी है हमें magnetic locking करने किया है जैसे ही यह rotor हमारा rotate करेगा हम supply source को रिमूट कर सकते हैं rotor को supply दोबारा देने की कोई requirement लेगा rotor self start क्यों नहीं होता है synchronous rotor self start क्यों नहीं होता है rotor stator pole के साथ आपका accelerate नहीं कर पाते हैं उसके साथ rotation नहीं ले पाते है that's why हमारा rotor start नहीं हो पाता है और उसको start करने का तरीका है कि rotor को एक अलग DC source या DC supply दी जाए एक अलग engine के साथ उसको rotate कराया जाए जिससे कि इन दोनों की बीच में magnetic locking हो जाए दोनों poles की बीच में और rotor हमारा clockwise direction में rotate करने लगे clear तो this is a simple working of synchronous motor thank you thank you for watching this video I hope synchronous motor की working समझ में आ गई होगी